जवाब मिलता है प्रधान मंत्री के पांच साल पुराने बयान में, सुरियां आप जब ये शो देख रहे हैं और मैं आपसे मुखातिब हूँ इतनी देर में देश में एक शक्स एक खास वज़े से कुदкुशी खर चुका होगा को शक्स मेरे पडोस में, मेरे शहर में हो सकता है, आपके शहर या गाउं में हो सकता है, कोई लड़की हो सकती है, कोई लड़का हो सकता है देश का युवा क्या चाहता है नहीं वैसे तो बहुत कुछ चाहता है लेकिन एक अदद नौकरी मिल जाए या कुछ कामधंदा शुरू हो जाए ताकि पेट की आग की जादा फिकर न करनी पड़े ये चाहता है अगर नौकरी की बात करें तो भारत में दो तरह की होती है प् जाते हैं कभी टेस्ट पेपर सॉल्व करते हैं लेकिन आवेदन, एडमिट कार्ट, परीक्षा, रिजल्ट और जॉइनिंग को लेकर होने वाली लापरवाही उनकी उम्मीदों को कुछल देती है केंद्र सरकार के स्टाफ सेलेक्शन कमिशन से परिशान इन युवाओं की आज विस्तार से बात होगी ललन टॉप शो में क्यों ये सब काम छोड़के पढ़ाई और रिविजन छोड़के एक हैश्टेक को ट्रेंड कराने में लगे रहते हैं इनकी तकलीफ क्या है और नरेंद्र मोधी की सरकार इस पर ध्यान क्यों नहीं दे रही हम एक बार फिर प लब्त करावा देश की प्रात्मिक्ता युवाओं को रोजगार देने की अगर नहीं है तो भी अब होनी चाहिए प्रधान मंत्री देश की युवा शक्ति पर गर्व करते हैं अंतराश्ट्री मंचों से कई बार कह चुके हैं कि भारत की इताकत भारत की युवा है और ये युवा जब बेरोजगारी को लेकर अपनी समस्या रखते हैं तो सरकारें पूरा ध्यान नहीं देती हैं हम उमीद करते हैं कि सरकार युवाओं की इन मांगों पर ध्यान दे ताकि आगे से श्रिजन वाली शक्ति रोजगार मांगने सरकारों के खिलाब प्रदर्शन करने और फॉर्म भड़ने के बाद नौकजियों के इंतिजार में जाया ना हो अब जब ये शो देख रहे हैं और मैं आपसे मुखातिब हूँ इतनी देर में देश में एक शक्स एक खास वज़े से खुदकुशी कर चुका होगा हो शक्स मेरे पडोस में मेरे शहर में हो सकता है आपके शहर या गाओं में हो सकता है कोई लड़की हो सकती है कोई लड़का हो सकता है बीस साल का नौजवान या 35-40 साल का कोई आदमी हर एक घंटे में ऐसे खुदकुशी करने वालों में एक नया नाम जोड़ता जाता है आ नाकड़े हमें NCRB यानि National Crime Record Bureau से मिलते हैं और NCRB के 2019 के आकड़ों के मताबिक देश में करीब 1,30,000 लोगों ने आत्महत्या की जिसमें से 11,268 यानि करीब 9% दी आत्महत्याएं रोजगार ना मिलने की वज़े से या गरीबी या कर्ज में डूबने से हुई और जब हम खुदकुशी के नाकड़ों पर गौर करते हैं किसानों की खुदकुशी के आकड़े भी जेहन में आते हैं आठ से दस साल पहले किसानों की खुदकुशी के मामले हमारे डिस्कोर्स का हिस्सा थे किसानों के आत्महत्याएं कैसे कम हो इस पर चर्चा होती थी बिरोजगारी का आकड़ा बढ़ता है, बिरोजगारी की वज़े से खुदकुशियों का आकड़ा बढ़ता है और बढ़ता है उन युवाव का गुसा जिनके साथ नौकरी के नाम पर क्रूर सरकारी मजाख होता है। चुनाओं से पहले सरकारे नुकरिया निकालती हैं, टेश के लाखों युवा सरकारी नौकरियों के वादे के पीछ तयारी में रातों की نींद जलाते हैं और फिर परीक्षा के इंतजार में कई बरस निकल जाते हैं अगर परीक्षा हो भी जाए तो नतीजे लटका दिये जाते हैं नतीजे आ भी जाएं तो जॉइनिंग देने में सरकार कई अरंगे लगा देती है और जो युवा शक्ती देश के स्विजन में शामिल होना चाहती थी उन्हें नौकरियों के लिए धरने प्रदर्शन करने पड़ते हैं सोशल मीडिया पर हैश्टेग चलाने पड़ते हैं अपनी बात कहने के लिए मीम बनाने पड़ते हैं और सरकारें फिर भी नहीं सुनती और तब सवाल मन में आता है कि हमारे देश की हमारी सरकार की पहली और सबसे जरूरी प्राथमिक्ता क्या होनी चाहिए जवाब मिलता है प्रधान मंत्री के पांच साल पुराने बयान में सुरिया भारत के लिए सबसे पहली अगर कोई प्राथ्विक्ता है तो देश के नवजवानों के लिए रोजगार उपलब्द करावा रोजगार के योग के नवजवानों को तयार करना रोजगार के योग के नवजवान को तयार करने के लिए 2014 में सरकार बनने के साल भर बाद पीम मोदी न देश के युवाओं को नौकरी देने के लिए एक विजन रखा जिसकी बुनियाद इस बात पर थी कि हमारे पास युवा भी है और नौकरिया भी है दिक्कत बस इतनी है कि नौकरी से मिलाब का युवाओं में कोशल नहीं इसलिए युवाओं के हुनर को तराशने के लिए प्रधान मंतरी कोशल विकास योजना शुरू हुई इसके लिए एक मंतराले भी बनाये गया और तब देश के पीम ने युवाओं को क्या सपने दिखाए थे सुनिये अज देश का कोई नौजवान हाथ फैला करके कुछ मांगने के लिए तयार नहीं है वो दैनिये जिन्द की जीना नहीं चाहता है वो आत्म सम्मान से जीना चाहता है वो गर्व से जीना चाहता है स्कील, कौशल्य, सामर्थ है इसरफ जेब में रुपिय लाता ऐसा नहीं है वो जीवन में आत्म विस्वाद भर देता है इस योजना में 2020 तक एक करोड़ युवाओं को ट्रेनिंग देने की योजना थी दा हिंदू बिजनस लाइन अख़वार की एक रपट के मताबिक 2019 के लोग सभा चुनाओं से कुछ महिने पहले तक इस योजना के तहट सिर्फ 34 लाग युवाओं को कौशन मिला और उन्में से सिर्फ 10 लाग को नौक रिया 2019 के चुनाओं के दौरान प्रधानमंत्री से बिरोजगारी के बढ़ते आंकलों पर सवाल पूछा गया तो उन्होंने सवाल को ही अपवित्र बता दिया सुनिये आप फिर ये कॉंग्रेस का एजन्डा फिर आप लेकर के चल पड़े हो आप उसी का आगे बढ़ा रहे हो क्या सेवा कर रहे हो मुझे मालूम नहीं है आपने बोड़ा देखा होगा कि CIA का रिपोर्ट आया या हमारे IT सेक्टर का एक एक एसोशेशन ने उनका रिपोर्ट आया नेसकॉम का इन सबने कि पहले से कई गुना रोजगार बढ़ा है रिपोर्ट दिये हैं मई 2019 से मोधी सरकार का दूसरा कारेकाल शुरू हुआ इस बार मोधी सरकार ने डिस्कोर्स बदला पहले कारेकाल में युवाओं को आकुशल माना था इसके लिंडिया पर जोड था दूसरे कारेकाल में सिक्षा व्यवस्था में खामिया देखी गए कहा गया कि पढ़ाई के बाद नहीं पढ़ाई के साथ ही कौशल देने यानि वोकेशनल कोर्स शुरू करने की बात होगी और नई सिक्षा नीकी में से रखा भी गया और इससे युवाओं का जीवन कैसे बदल जाएगा प्रधान मंत्री ने इसके बारे में भी अलग-अलग मौकों पर बात की अब यह नहीं होगा कि पहले वाले कोर्स के लिए आपने जो महनत की थी वो बेकार हो जाएगी आपको उतनी पढ़ाई का भी सर्टिफिकेट मिल जाएगा जो आगे ले जाएगा साथियों आज देश में एक ऐसा इको सिस्टिम विक्सित किया जा रहा है जिसकी तलास में अक्सर हमारी वाँ विदेशों का रूख करते थे वहां की आधुनिक शिक्षा, बहतर एंटरप्राइज अपर्चुनिटीज टैलेंज को पहचाने वाली सम्मान देलेने की वाली व्यवस्ता उन्हें स्वाभाई गुरूप से आकर्शित करती थे अब देश में ही ऐसी व्यवस्ता हमारी वाँ साथियों को मिले इसके लिए हम प्रतिवद्ध भी हैं, हम प्रयासरद भी हैं आपने प्रधान मंतरी की बात सुनी अब उन लाको चात्रों की बात करते हैं जिनने नौकरी मांगने पर सरकार से किसी नई स्कीम की जानकारी पकड़ा दी जाती है 21 फरवरी यानि कि कल सोशल मीडिया पर एक बार फिर से रोजगार के मुद्दे पर युवाओं ने मोदी सरकार के खिलाफ अपनी नाराजगी जाहिर की मोदी रोजगार दो और बहाना नहीं बहाली चाहिए ट्विटर से लेकर यूट्यूब तग ये हैश्टेक चलता रहा दिन भर में करीब 25 लाग ट्वीट इन हैश्टेक्स पर किये गए और इसकी वज़े क्या है तातकालिक वज़े है SSC CGL 2019 के टियर 2 का रिजल्ट ये टियर 2 परिक्षा क्या होती है इसे लेकर चात्रों को क्या परिशानी है इस पर आएंगे लेकिन पहले SSC CGL के बारे में जान लेते हैं SSC यानि स्टाफ सेलेक्शन कमीशन SSC का काम होता है सरकारी विभागों के लिए भरती करना इसके लिए SSC तीन एहम एक्जाम कराती है पहला MTS यानि की मल्टी टास्किंग स्टाफ एक्जामनेशन ये एक्जाम अलग-अलग मंत्रालियों और विभागों में ग्रेट C यानि नॉन क्लर्क की भरती के लिए होते हैं दूसरा होता है CHSL यानि कमाइंड हायर सेकंडरी लेवल एक्जाम इससे केंड सरकार, lower divisional clerk, postal assistant, court clerk और data entry operator जैसे पदों के लिए भरती करती है तीसरा होता है CGL यानि की combined graduate level examination इसके जरीए केंडरी मंत्रालियों और विभागों में B और C grade के अधिकारियों की भरती होती है ये परिक्षा चार चर्णों में होती है तीर 1 और 2 का एक्जाम objective होता है बहु विकल्पी ए प्रशन तीर 3 descriptive होता है इसमें निवन्द और लेटर जैसी चीज़े लिखनी होती है तीर 4 computer based skill test होता है तो हुआ ये कि CGL 2019 के तीर 2 की परिक्षा 15, 16 और 18 नवंबर 2020 को हुई रिजल्ट आया तीन दिन पहले यानि की 19 फरवरी को जैसे ही अब्ध्यर्टियों ने जर्द देखा सोशल मीडिया पर campaign शुरू हो गया परिक्षा परणाम का विरोध कर रहे अब्ध्यर्टियों का कहना है कि 18 नवंबर का paper आसान था चात्रों ने काफी अच्छा score किया था कईयों ने कुल 200 अंग की परिक्षा में पूरी अंग तक हासिल किये थे लेकिन जब रिजल्ट आया तो ऐसे कई चात्रों का selection नहीं हुआ जिन्हों ने अच्छा score किया था चात्रों का आरोप है कि normalization के नाम पर 15-16 को कि एक पेपर जरूरत से ज़ादा आसान हो गया था SSE के खिलाब चात्रों का ये गुस्सा सिर्फ CGL 2019 exam को लेकर नहीं था कई वज़ों मैंसे ये एक वज़े थी इसके अलाबा चात्रों की demand list में seat बढ़ाने की fine and fair exam की और waiting list जैसे मुद्दों की भी थी उनित स्वरवरी को SSE ने result जारी किया तीन दिन बीच चुके हैं तब से अब तक छात्रों के इतने बड़े campaign के बावजूद SSE के ओड से कोई प्रतिक्रिया नहीं आई जब हमने SSE का पक्ष जानने के लिए call किया तो chairman office से जवाब मिला कि help 9 नंबर पर बात करिए और help 9 नंबर तो ऐसा कि लगता ही नहीं ये तो बात हुई CGL की SSE ने 2018 में भी एक भरती निकाली थी Constable General Duty की बोलचाल की भाशा में से SSE GD 2018 काहा गया ये भरती पेरा-मिलिटरी फोर्सेज यानि की CRPF, ITBP, BSF, CISF, NIA और असम राइफल्स में सिपाहियों के 44,000 पदों पर भरती के लिए निकाली गई थी इसे बात में बढ़ा कर 60,210 पदों के लिए किया गया इस भरती के तीन चरण थे रिटन इग्जाम, फिजिकल टेस्ट और मेडिकल टेस्ट एप्लिकेशन का प्रोसेस स्टार्ट हुआ जुलाई 2018 में तीनों टेस्ट पूरा होते होते आ गया जनवरी 2021 बीच में माल लेते हैं दस एक महिने कोविट की वज़े से फिर 21 सितंबर 2020 को लोगसभा में एक सवाल का जवाब देते हुए केंदरी राज्यमत्री नित्यानंद राय ने कहा कि केंदरी अर्थ सैनिक बल में एक लाख ग्यारा हजार तिरानवे पद खाली है स्सी जीडी 2018 की भरती में करीब 85-90 हजार केंडिट ऐसे थे जो तीनों स्टेज पार कर चुके थे इनमेंसे काफी ऐसे भी थे जिनका ये आखरी मौका था यानि कि भरती प्रक्रिया पूरी होने में लिटल अतीफी के चलते ये ओवरेज हो गए थे और अगली भरती में नए जगें नहीं मिल पाती ऐसे में स्सी जीडी 2018 की अभ्यारतियों ने मांग की कि जब आपके पास तीनों परिक्षा पास करके 85 से 90 हजार कैनिडेट पड़े हुए हैं और सीटें भी खाली हैं तो फिर सब को न्यूक्टी क्यों नहीं दी जा रही लेकिन स्सी ने अभ्यारतियों की मांग कौन सुना कर दिया और करीब 44,000 सीटों पर फाइनल मेरिट लिस्ट जारी की इसके लावा दिल्ली पुलिस भरती और SSC सीजियल 2020 का फॉर्म भड़ने मोई दिक्टों की वज़े से भी छात्र SSC को निशाने पर ले रहे हैं ये SSC की बात हो गई अब 13 सरकार के एक और विभाग रेलवे की तरफ चलते हैं रेलवे ने फरवरी 2019 में विज्ञापन निकाला नौकरिया ही नौकरिया NTPC यानि Non-Technical Popular Categories में 35,208 पोस्ट की वेकेंसी जिसमें clerk, ticket clerk, goods guard, station master जैसे पद थे इन पर भरती होनी थी इनके लिए आविदन करने वालों की संख्या एक करोड़ 26 लाग के लगबग थी जून और सितंबर 2019 की बीच इनकी परिक्षा आयोजित होनी थी फिलाल 2021 का फरवरी लगबग जाने वाला है और NTPC के पहले स्टेज का एक्जाम अब तक पूरा नहीं हो सका है आपको याद होगा पिछले साथ सेतंबर में किस तरह छात्रों ने बेरोजगारी के खिलाफ जम कर प्रदर्शन किया था तब नतीजा ये हुआ था कि NTPC के एक्जाम की डेट RRB ने घोशित की थी 28 दिसंबर 2020 से पहले स्टेज का कम्यूटर बेस टेस्ट एक्जाम शुरू हुआ जो अभी भी चल रहा है इसके बाद दूसरे स्टेज का कम्यूटर बेस टेस्ट होगा फिर मेडिकल और टाइपिंग टेस्ट इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और फिर जाकर नियुक्टी मिलेगी NTPC के साथ ही रेलवे ने ग्रूप D की भी भरती निकाली थी एक लाग तीन हजार साथ सो उनहत्तर पदों की भारी भरकम वेकेंसी एक करोल पंदर लाग के लगभग इसमें भी आविदन आये थे सिदमर अक्टूबर 2019 में एक्जाम का शिडूल था परिक्षा अप्रेल से जून 2021 में प्रस्तावे थे यानि कि अब तक नहीं हुई SSC और रेलवे ये केवल दो केंदरी संस्थानों की स्थिति है जिनसे युवाओं को सबस्यादर नौकरी की आस होती है राज्यों के भरती आयोगों का हाल और भी खस्ता है उन पर भी कभी बात करेंगे हम एक बार फिर प्रधानमंत्री को उनका ही 6 साल पुराना ये बयान याद दिलाना चाहते है भारत के लिए सबसे पहली अगर कोई प्रात्मिक्ता है तो देश के नव जमानों के लिए रोजगार उप्लब्द करावा देश की प्रात्मिक्ता युवाओं को रोजगार देने की अगर नहीं है तो भी अब होनी चाहिए प्रधानमंत्री देश की युवा शक्ति पर गर्व करते हैं अंतराश्ट्री मंचों से कई बार कह चुके हैं कि भारत की इताकत भारत की युवा हैं और ये युवा जब बेरोजगारी को लेकर अपनी समस्या रखते हैं तो सरकारें पूरा ध्यान नहीं देती हम उमीद करते हैं कि सरकार युवाओं की इन मांगों पर ध्यान दे ताकि आगे से श्रिजन वाली शक्ति रोजगार मांगने, सरकारों के खिलाब प्रदर्शन करने और फॉर्म भरने के बाद नौकणियों के इंतजार में जाया ना हो आज के शो में इतना ही